इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Doox-LDR Capsule एक बहुमुखी एंटीबायोटिक दवा है जिसका उपयोग बैक्टीरिया के कारण होने वाले कई अलग अलग संक्रमणों के इलाज के लिए किया जा सकता है। इनमें रक्त, मस्तिष्क, फेफड़े, हड्डियों, जोड़ों, मूत्रपथ, पेट और आंतों के संक्रमण शामिल हैं। इसका उपयोग यौन संचारित रोगों के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। यह संक्रमण पैदा करने वाले बैक्टीरिया के विकास को रोकता है और संक्रमण को साफ करता है। यह इस दवा के उपयोग या पेट, आंत यानी कि आंत के संक्रमण के कारण होने वाले दस्त के इलाज के साथ साथ रोकने में भी मदद करता है। इसे डॉक्टर द्वारा निर्धारित समय तक लें और खुराक छोड़ने से बचें। यह सुनिश्चित करेगा कि सभी बैक्टीरिया मारे गए हैं और वे प्रतिरोधी नहीं बनते हैं। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। Doox-LDR Capsule भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Doox-LDR Capsule दो दवाओं का एक मिश्रण है, डॉक्सीसाइक्लिन और लैक्टोबैसिलस। डॉक्सीसाइक्लिन एक एंटीबायोटिक है जो बैक्टीरिया द्वारा महत्वपूर्ण कार्यों को करने के लिए आवश्यक प्रोटीन के संश्लेषण को रोककर बैक्टीरिया के विकास को रोकता है। लैक्टोबैसिलस एक जीवित सूक्ष्मजीव है जो आंत में अच्छे बैक्टीरिया के संतुलन को बहाल करता है जो एंटीबायोटिक के उपयोग से या आंतों के संक्रमण के कारण परेशान हो सकते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।